जिस तरीके से हमने एंशिएंट हिस्ट्री को देखा उसी तरीके से हम थोड़ा सा medieval history को डिटेल में देखेंगे कि medieval history में अपने को क्या-क्या फोकस करना है UPSC के पर्सपेक्टिव से। तो अगेन, अ, हमेशा जो है वो वेरी करते रहता है क्वेश्चंस के जो आपको नंबर्स हैं, अ, बट फिर भी आपको बैलेंस प्रिपरेशन के लिए थोड़ा सा medieval history को आप इग्नोर नहीं कर सकते। बात आती है कि टाइप्स ऑफ अगर क्वेश्चन में डिवीजन करें तो किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो एक तो आपको एडमिनिस्ट्रेशन बेस्ड जो क्वेश्चन है यहाँ से काफ़ी पूछे जाते हैं, वो भी खास करके, अ, जो है सल्तनत पीरियड एंड मुगल पीरियड वाला रीजन से। तो आप देखिए कि रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिल्ली, अब यहाँ पे आमिल पूछ लिया उसने कि आमिल कौन हुआ करता था। एक बार उसने जो है मीर बख्शी को पूछ लिया कि ये मीर बख्शी कौन हुआ करता था, ठीक है, या ये इक्ता सिस्टम क्या हुआ करता था। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन एक एडमिनिस्ट्रेशन बेस्ड बनते हैं। उसी तरीके से आपको यहाँ पे रीजनल डिवीजन इनका किस तरीके से था, तो मान लो इसने पूछ लिया कि भाई रेफरेंस टू मेडिवल इंडिया ये परगना सरकार सूबा ये किस तरीके से अरेंज थे, तो कौन ऊपर में था, कौन आपको सेंट्रल लेवल पे था, कौन स्टेट लेवल प्रोविंसेस लेवल पे था और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन हुआ करता था, ठीक है। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से डिवाइडेड था, यहाँ से क्वेश्चन बन गया। इसके अलावा पर्सनालिटी से क्वेश्चन आपको एंशिएंट में भी मिलेगा, मेडिवल में भी मिलेगा। अब यहाँ से उसने जो है पूछ लिया भाई किंग बता दो कि नागभट्ट टू क्या गुर्जर प्रतिहार किंगडम के हुआ करते थे कि नहीं हुआ करते थे, ठीक है। भोजा जो है राष्ट्रकूटा से हुआ करते थे कि नहीं हुआ करते थे। तो अगेन आप समझ सकते हो कि यहाँ पे डायनेस्टी जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और डायनेस्टीज के साथ साथ जो फेमस किंग्स हैं कम से कम वो अपने आप को देखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से कीवर्ड्स बेस्ड क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं, जैसे हुंदी पूछ लिया कि हुंदी क्या हुआ करता था, या अरघट, अरघट का मीनिंग जो है वो क्या हुआ करता था। तो इस तरीके से आप देखोगे कि क्वेश्चंस बनने के, अ, कीवर्ड्स भी यहाँ से भी इंपॉर्टेंट आपको दिखेंगे। और आगे बढ़ोगे तो लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन तो जैसे UPSC को मैंने बता चुका हूँ ऑलरेडी कि UPSC जो है UPSC ज्योग्राफी और हिस्ट्री को बड़ा अच्छा मिलाती है। और यहाँ से उसने क्वेश्चन पूछ लिया कि भाई जो सीपोर्ट है ये काकातियाज का कौन सा फेमस सीपोर्ट हुआ करता था, ठीक है। तो उसने चार नाम दे दिए। अब देखो यहाँ से ज़रूरी नहीं है कि आपको एग्जैक्ट पता हो, अगर आपको पता होगा कि काकातिया किंगडम कहाँ पे हुआ करता है और ये रीजन्स कहाँ पे हैं या एंशिएंट इंडिया में कहाँ पे हुआ करते थे, तो फिर जो है आप यहाँ से इस क्वेश्चन को वैसे भी लगा सकते थे, you don't need to know exact. तो ये कहीं ना कहीं पर्पस आपको ये भी क्लियर रखना है, ठीक है, कि अगर मैं चलो कहीं ना कहीं एक से दूसरे इन्फॉर्मेशन को how I will get that information. तो मान लो ये नेल्लूरू है तो नेल्लूरू आज के डेट में नेल्लोर हुआ है, तो ये किस तरीके से अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पता होगी काकातियाज कहाँ पे थे तो क्वेश्चन हम ये लगा जाएंगे। इसी वजह से इसी तरीके से क्रोनोलॉजी हमेशा से इंपॉर्टेंट, क्योंकि हिस्ट्री को विदाउट क्रोनोलॉजी तो पढ़ ही नहीं सकते हम। तो यहाँ से उसने सिंपली क्रोनोलॉजी पूछ लिया कि भाई बताइए इनके बारे में कि प्रतिहाराज का राइज, आपको पल्लवा पावर का राइज, ठीक है, चोला पावर का राइज एंड पाला डायनेस्टी का फाउंडेशन, इनमें कौन सा पहले हुआ और कौन सा बाद में हुआ। तो ये आपको कहीं ना कहीं क्रोनोलॉजी जो है अगेन क्लियर होनी चाहिए। तो medieval history में हो या एंशिएंट में हो, मॉडर्न में हो, क्रोनोलॉजी तो हर जगह जो है आपको इंपॉर्टेंट बनी रहेगी। इसके अलावा यहाँ से एक सेक्शन जो है काफ़ी अच्छा बन सकता है, दैट इज द ट्रैवलर्स. उसने पहले पूछ भी लिया है तो नुनीज को पूछा उसने, इसी वजह से मान लो कि ट्रेवर्नियर को पूछ लेगा, बर्नियर को पूछ लेगा।
या, या फिर जो है अदर, अदर जो उस टाइम में ट्रैवलर्स अल्बरूनी आया, इब्न बतूता आया, तो इन, इन, इनसे रिलेटेड चीज़ें जो है वो पूछ लेंगे। तो फिर ये आपको ट्रैवलर्स भी आपको इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके बाद जो है अगर हम देखें कि अगर अपने को पढ़ना है कि कैसे पढ़ें, तो आप देखो इसको भी आप हम जो है चा-, चार पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो आपको डायनेस्टीज बिफोर सल्तनत, तो आफ्टर हर्षवर्धन और जो मेजर किंगडम्स का राइज हुआ वो कैसे हुआ, तो वो आपको वो जो फेज है वो, अ, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल का फेज जो है, that is the Palas, Pratiharas and Rashtrakutas, ये जो तीन किंगडम्स आई थी और जो कन्नौज के लिए फाइट कर रही थी, तो इनको अपने को देख लेना है। और इनमें बेसिकली क्या देखना है, इनकी डायनेस्टीज देखनी है। और इन डायनेस्टीज में आपको जो क्रोनोलॉजी है, तो आप एक अगर चार्ट बना लोगे तो आपके लिए आसान रहेगा कि ठीक है पालाज का कब राइज हुआ, कब फॉल हुआ, मेजर कौन कौन से किंग आए। फिर जो है आप प्रतिहाराज को निकालोगे, प्रतिहाराज को देखोगे एंड देन राष्ट्रकूटाज को देख लोगे, इस तरीके से। इसके साथ साथ अगर कोई फेमस किंग है, जैसे अब भोज हैं, तो राजा भोज या किंग भोज जो हैं, तो ये इनके टाइम में <coughs> कौन सा, अ, आपको फेमस, अ, इनका अगर स्पेसिफिक कुछ है तो देख लेने का है। राष्ट्रकूटा किंग में भी अगर आप देखोगे तो उनमें भी देख लेंगे, अमोघवर्ष हो गए, कृष्ण हो गए, तो उनके कुछ फेमस कंट्रीब्यूशन है, तो वो बहुत स्पेसिफिक देखना है, बहुत ज़्यादा नहीं देखना है, ठीक है। तो मान लो कि राष्ट्रकूटा किंग के टाइम में अब, अब, अब कृष्णा हुए, तो कृष्णा ने आपको जो है टेम्पल्स बनवाए एलोरा वाले, तो वो, अ, जो कैलाश टेम्पल है, तो इस तरीके की कुछ स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है तो वो अपने को देख लेना है। या फिर वराह इंस्क्रिप्शन जो है, या वराह किससे, वराह, अ, किसका टाइटल हुआ करता था, आदि वराह का जो टाइटल लिया था तो किस किंग ने लिया था, तो इस तरीके की जो इन्फॉर्मेशन होती है ये यहाँ से उठा लेने का है। आप, आ, इसके अलावा जब आप पालाज को पढ़ोगे तो पालाज में थोड़ा सा आप ये भी देख लेंगे कि, अ, किस कौन सी मोनास्ट्री वगैरह इन्होंने जो है यूनिवर्सिटीज़ वगैरह बनाई, तो वो अपना कंट्रीब्यूशन देख लेने का है। इसके अलावा नेक्स्ट आप जो देखोगे तो चोला, तो इस टाइम तक जो है आपको चोलाज का भी राइज हो जाता है, ठीक है। तो जो आपको दो जो मेजर दो किंग्स इस टाइम में होंगे, राजराजा वन एंड राजेंद्र चोला, तो उनका कंट्रीब्यूशन आप थोड़ा सा देख लोगे और कहाँ कहाँ पे, तो बेसिक वहाँ पे आइडिया आपको ले लेना है, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन उनका किस तरीके से हुआ करता था, तो ये अपने को इंपॉर्टेंट हो जाएगा। साथ ही साथ अदर जो साउथ इंडियन किंगडम्स उस टाइम में बन गए थे उसके बीच में ही या पहले, तो उस टाइम पीरियड में जो अदर किंगडम बने थे, तो छोटे मोटे जैसे गंगा किंगडम बनी, तो ये, ये क्या कहाँ पे हुआ करती थी, ठीक है, तो ये अपने को थोड़ा सा देख लेने का है। उसके बाद अर्ली मुस्लिम इन्वेजन्स बहुत डिटेल में नहीं, बट हाँ जो आपको मान लो कि महमूद ऑफ गजनवी आया, मोहम्मद घौरी आया, तो उस टाइम में क्योंकि ये किंगडम से ही थी, उस टाइम में जो इन्वेजन्स हो रहे थे उसके बारे में थोड़ा सा आइडियाज अपने को देख लेना है। और फाइनली कि जब अटैक ऑफ घुरी होता है, जब बैटल ऑफ तराइन होगी 1191-92 के वे, तो उस टाइम में कौन-कौन से जो है आपको किंगडम्स हुआ करते थे। तो मेजरली तो आपको जो प्रतिहारा किंगडम थी, तो प्रतिहारा किंगडम या गुर्जर प्रतिहारा किंगडम जो थी वही डिवाइड हुई थी, और डिवाइड होकर बहुत सारे जो चौहान्स थे, घड़ावाला थे, सोलंकीज थे, तो ये डिफरेंट डिफरेंट किंगडम जो थे ये कहाँ पे थे, किस तरीके से लोकेटेड थे, उसके बारे में थोड़ा सा बेसिक आप यहाँ से क्लियर कर लेंगे।
उसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट पीरियड में जैसे ही आएंगे तो फिर सल्तनत पीरियड में आ जाएंगे, और सल्तनत पीरियड में आपको डायनेस्टीज पहले तो एंड क्रोनोलॉजी उनकी क्लियर होनी चाहिए कि कौन कौन से रूलर आए, ठीक है। तो इल्बारी डायनेस्टी किसको बोलते हैं, मामलुक डायनेस्टी किसको बोलते हैं, ठीक है। आपको जो है खलजी आए पहले आए कि आपको तुगलक्स पहले आए, सैयद पहले आए, तो ये इनका जी क्रोनोलॉजी जो है वो आपको क्लियर होनी चाहिए। साथ ही साथ क्रोनोलॉजी में इनकी थोड़ी बहुत पॉलिसी एंड एडमिनिस्ट्रेशन जो है आप देख लेंगे। इसमें तो मेजर आपको जनरली अलाउद्दीन खलजी की देखने मिलेगी, साथ ही साथ जो है थोड़ी बहुत आपको मोहम्मद बिन तुगलक की दिखेगी और जो है फिरोज शाह तुगलक की देखने मिलेगी। तो इनके एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह थोड़ा देख लेंगे, थोड़ा सा आप बलबन को भी देख लेंगे। तो ये जो मेजरली हैं ये अपने को देख लेने का है। इस इसी टाइम पीरियड में मंगोल इन्वेजन्स चल रहे थे और मंगोल इन्वेजन से क्वेश्चन बने हैं, तो रेगुलर रिपीटेड इन्वेजन्स चले हैं, किस टाइम में क्या थोड़ा बहुत जो डेवलपमेंट जो हुआ है वो देखना है। तो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में मान लो कि ये मंगोल जो है ये आपको चले आए थे दिल्ली तक, तो वो आपको इन्फॉर्मेशन डेटा है वो आपको पता होनी चाहिए। बलबन के टाइम में वो नहीं जाता है जब अटैक होता है तो, तो इस तरीके की जो थोड़े बहुत स्पेसिफिक टर्म्स हैं वो देख लेना है। इसके बाद जो है कंस्ट्रक्शंस, उन्होंने जो भी मेजर कंस्ट्रक्शंस कराए तो आप इसको आर्ट एंड कल्चर के साथ भी रिलेट करके पढ़ सकते हो, अलग से भी पढ़ सकते हो। तो दिस यू विल डू. उसके बाद जो है डिक्लाइन ऑफ सल्तनत होता है। डिक्लाइन ऑफ सल्तनत तो आपको पता होना चाहिए लास्ट में हुआ क्या, ठीक है। तो किस तरीके से कंडीशंस जो थे वो बने थे कि इब्राहिम लोदी जो है उसको उसका क्या कंडीशन चल रहे थे, क्यों आपको बाबर आता है, किस टाइम पीरियड में आता है और कौन से प्लेयर्स थे उस टाइम में जो थे, या फिर मेजर जो बैटल्स हो गई तो बैटल ऑफ पानीपत हुई, उसके बाद जो दो तीन बैटल्स हुई 1526 के बाद और 27 28 में, तो ये ये आपको थोड़ा सा क्लियर रखना है। अच्छा, इसी पीरियड में आपको राइज होता है छोटे छोटे किंगडम्स का, तो इसमें जो विजयनगर किंगडम है ये तो काफ़ी बड़ा किंगडम बनेगा, और विजयनगर किंगडम का राइज जो है आपको मान लो फिरोज शाह तुगलक या उसके उसके आसपास के तुगलक के टाइम में शुरू हो गया था विजयनगर का, तो विजयनगर को भी आप पढ़ लेंगे क्योंकि विजयनगर पे आजकल बहुत ज़्यादा फोकस है इसका, ठीक है। तो डायनेस्टी आप इनको भी देख लोगे कि संगम डायनेस्टी थी, सलुवा डायनेस्टी, तलुवा डायनेस्टी थी, तो इस तरीके से जो अराविडू डायनेस्टी ऐसे करके जो डायनेस्टी जिनकी हुए, इसमें से जो मेजर किंग्स हैं हम जरूर पढ़ लें। कम से कम आपको कृष्णदेव राया को तो जरूर ही पढ़ लें, और कृष्णदेव राया में अगर पढ़ें तो इनके एडमिनिस्ट्रेशन को आप जरूर देखें, इनके एडमिनिस्ट्रेशन को, इनके आपको जो अष्ट दिग्गज हुआ करते थे उसको आप जरूर देखें, और उसके बाद इनके टाइम में जो फॉरेनर्स आए या विजयनगर के टाइम में ही जो फॉरेनर्स आए वो देखेंगे, और कंस्ट्रक्शन इन्होंने जो कराए हैं वो देखेंगे। तो विजयनगर आपको इतनी चीज़ें आपको विजयनगर से देखने का है, ठीक है। इस टाइम में जो बुक्स वगैरह भी लिखी तो कृष्णदेव राया ने खुद भी बुक्स लिखी हैं, इनके मिनिस्टर्स भी जो थे उन्होंने भी लिखा है, तो वो अपने को देख लेने का है। बहमनीज को आप थोड़ा सा ब्रीफ में देख लोगे, बहमनीज में बहुत ज़्यादा है नहीं, बट यहाँ पे एक पर्सनालिटी जैसे महमूद गवान करके जो पर्सनालिटी है उसके बारे में और उसका किस तरीके से विजयनगर के साथ चला करता था ये देख लेंगे। और डेक्कन सल्तनत तो थोड़ा सा आप यहाँ पे देख लेंगे कि भाई डेक्कन सल्तनत किस रीजन में है, ये कौन कौन से सल्तनत हुए, तो आदिल शाही कहाँ पे थी, आपको जो है इमाद शाही कहाँ पे, बरीद शाही कहाँ पे हुआ करती थी, ठीक है। तो ये लोकेशन जो है बीदर, बीजापुर, गोलकोंडा, ये जो रीजन्स हैं वो अपने को थोड़ा सा बहुत ब्रीफ में देखना है, यहाँ पे बहुत डिटेल में नहीं जाना, कम से कम आप उतना भी देख लो कि चलो किस टाइम पीरियड में बना और क्या वो, तो एक लिस्ट बनाओगे दैट काम खत्म। उसके अलावा सरकी डायनेस्टी हुई तो सरकी डायनेस्टी मान लो आपको जो है यूपी वाले रीजन में, तो सरकी डायनेस्टी में एक दो मेजर जो किंग्स हुए उसको देख लेना है, एंड दैट द सल्तनत पीरियड को जो है आप रैप अप कर सकते हो। इसके बाद जो मेजर सेक्शन है that is of the Mughals, और मुगल्स में सबसे पहले तो क्रोनोलॉजी आपको पता होनी ही चाहिए कि बाबर के बाद फिर चीज़ें कौन-कौन से किंग्स जो हैं वो आते हैं। इसके बाद यहाँ पे क्रोनोलॉजी क्लियर होने के बाद जो फेमस बैटल थोड़े बहुत वो भी आपको हुमायूं वाले ही याद रखने, जो शेरशाह सूरी के साथ बैटल हुए हैं तो उनके, उनके उन बैटल्स के नाम याद रख लेना। और उसके बाद जो है अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अकबर से रिलेटेड एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जितने इसके सिस्टम्स थे वो आप ज़रूर पढ़ लें थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन ही जो है वो आपको स्टील फ्रेम हुआ मुगल एडमिनिस्ट्रेशन का। उसके बाद यहाँ से जो कीवर्ड्स आपको मिलेंगे, तो अगेन इसमें भी बहुत सारे कीवर्ड्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो एडमिनिस्ट्रेशन में जो किंग्स हैं तो डिपार्टमेंट्स का क्या आपको दिया गया है, उसमें जो हेड कर रहा है उसका क्या कीवर्ड हुआ करता था, उसको कौन हेड किया करता था, तो वो ये जो कीवर्ड्स आपको मिलेंगे वो अपने को पढ़ लेने का है। इसके अलावा कंस्ट्रक्शंस भी आप देख लें तो ये आर्ट एंड आर्किटेक्चर का भी पोर्शन हो सकता है, आप यहाँ भी चाहें तो इसको ऐड करते हुए जा सकते हैं कि किसने कौन सा कंस्ट्रक्शन कराया है। पॉलिसीज आप थोड़ा सा जो है अकबर का तो चलो ठीक है, अकबर का क्लियर हो जाता है, हुमायूं को टाइम ही नहीं मिला और बाबर जो है उसको भी टाइम ही नहीं मिला। उसके बाद जो आपको जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, तो इनकी थोड़ी बहुत पॉलिसीज़ का यानी कि इनके पर्सनालिटीज रिलेटेड आइडिया आपको थोड़ा सा होना चाहिए। अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन उसने बना दिया तो थोड़ा सा क्लैरिटी आपके बीच में होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद औरंगजेब के बाद आप चाहोगे तो यू कैन लेटर मुगल्स में आप छोड़ भी सकते हो, कोई बड़ी इशू नहीं है। इसके बाद chronology and brief idea of events after Aurangzeb, तो औरंगजेब के बाद क्या हुआ, 1707 में उसकी डेथ होती है, 17 में, उसके बाद जो है उसके क्या-क्या चीज़ें हुई, तो वो अपने आप को ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देखते हुए चले जाना, ये कौन-कौन से जो है रूलर्स हैं और उस टाइम पीरियड में किसका मेन रोल रहा है, ठीक है। तो मान लो कि अब जैसे आप देखोगे सैयद ब्रदर्स हो जाते हैं, तो सैयद ब्रदर्स किसके टाइम में हुए, तो ये अपने को डेटा जो है थोड़ा बहुत देख लेने का है यहाँ से बहुत ब्रीफ में। यहीं पे आपको अटैक्स भी शुरू हो जाएंगे, जो आपको फॉरेन अटैक्स यहाँ से फिर से दो बार होते हैं, वो अपने को देख लेने का है। साथ ही साथ एक जो है मुगल में ही आप देख लेंगे एक डायनेस्टी को जिसको कहते हैं सूरी डायनेस्टी। तो सूरी डायनेस्टी जो है या सूर डायनेस्टी जो शेरशाह सूरी का हुआ करता था, तो शेरशाह सूरी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा और यहाँ से शेरशाह सूरी को जरूर आप पढ़ें। जिस तरीके से विजयनगर सल्तनत में हम अक्सर मिस कर जाते हैं, तो सूरी डायनेस्टी को भी आप ना मिस करें। इनकी इसकी पॉलिसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एडमिनिस्ट्रेशन इनका जो है वो अपने को ध्यान रखना है कि किस तरीके से लैंड रेवेन्यू वगैरह, खास करके जो ट्रेड वगैरह पे इन्होंने क्या किया था वो अपने को देख लेना है। कंस्ट्रक्शन जो कराए हैं तो आप इसको चाहे तो यहाँ पे भी ऐड कर, तो कंस्ट्रक्शन में बहुत ज़्यादा है नहीं, मुसोलियम है और दिल्ली वाला है तो वो करने का नहीं है ज़्यादा, बट ये आप फोकस जरूर कर लें सूर डायनेस्टी पर, ठीक है।
तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। इसके बाद जो है पोस्ट मुगल्स में अगर आप बात करेंगे तो पोस्ट मुगल्स में जो इंपॉर्टेंट किंगडम बनेगी तो बहुत सारी छोटी छोटी तो किंगडम्स बननी शुरू हो गई थी, बट उसमें से मेजरली जो है आपको शिवाजी के बारे में देखना है, जो मराठा एम्पायर का राज होता है, तो शिवाजी की क्रोनोलॉजी और शिवाजी के बाद पेशवा कि किस तरीके से पेशवा में ट्रांजिशन होता है, पेशवा जो है किस तरीके से आगे बढ़ते हैं, पेशवा में कौन पहले आया, तो बाजीराव पहले आए, बालाजी बाजीराव आए, बालाजी विश्वनाथ आए, तो ऐसे करके अपने को देख लेने का है। और साथ ही साथ यहाँ पे अभी जो है क्योंकि क्वेश्चन शिवाजी एडमिनिस्ट्रेशन पे बहुत ज़्यादा पूछा नहीं गया है, शिवाजी एडमिनिस्ट्रेशन आप थोड़ा सा ज़रूर देख लें, कम से कम इतना तो देख ही लें कि कौन से डिपार्टमेंट हुआ करते थे और कौन से डिपार्टमेंट के कौन से हेड हुआ करते थे, ठीक है। साथ ही साथ इनका एडमिनिस्ट्रेशन जो टैक्स वगैरह वाला एडमिनिस्ट्रेशन था वो किस तरीके से हुआ करता था, इवन फॉर द पेशवा। कीवर्ड्स आप देख लेंगे तो कीवर्ड्स यहाँ पे भी अगेन आपको मान लो कि चौथ जैसे टैक्स हुआ करती थी या सरदेशमुखी हुआ करती थी, तो ये क्या हुआ करते थे, तो ये अपने आप को देख लेने का है। तो that is from the Maratha empire. यहीं से आपको कहीं ना कहीं ट्रांजिशन हो जाएगा ब्रिटिश में ही, आपको मॉडर्न में भी ट्रांजिशन हो जाएगा। तो आप इसको चाहे तो कंटिन्यू इसको जो ब्रिटिश के साथ इनका क्या इंटरफेरेंस रहा आप उसको कर सकते हैं। इनका ही आप अब्दाली वगैरह के साथ क्या रिलेशन रहा, अब्दाली वगैरह के टाइम में जो फाइट हुई थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, तो ये आप थोड़ा बहुत क्लैरिटी आप लेटर मुगल्स के साथ इसको ऐड करके पढ़ लें। इसके बाद जो है consolidation of Sikh empire, last में आते आते आपको सिख एम्पायर का भी बनना शुरू हो जाएगा एटीन हंड्रेड तक, उस टाइम तक तो ब्रिटिशर्स भी आ चुके थे, तो इसको मॉडर्न के पार्ट्स में से भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी आप चाहें तो इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके अलावा इसी टाइम में जो है आपको अवध, बंगाल, हैदराबाद जैसे राज्यों का उदय हो जाता है। तो अगेन यहाँ पे भी जो थोड़े बहुत कि भाई ये अवध जो है कब इसका इंडिपेंडेंट अपने आप को हालांकि डायरेक्टली तो किया नहीं है, बट कौन कौन से किंग्स थे यहाँ पे, ठीक है, बंगाल में कौन था, हैदराबाद में ये सुल्तान जो हुए ये कौन हुए, तो इनको अपने को देख लेने का है और यहीं से फिर जो है हम मॉडर्न में ट्रांजिट कर जाएंगे। So this was all that you will need to do in the medieval history. और अगेन क्वेश्चन के पैटर्न को ध्यान रखते हुए आपको इन टॉपिक्स को पढ़ना है। तो हमेशा कीवर्ड्स को जरूर पिक करें, वहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने देखी, इतना ये ब्रीफ आपको कर लेने का है। So this was all about the medieval history. और इसके बाद जो है I will deal with the modern history की मॉडर्न हिस्ट्री में हम क्या फोकस करें कि लिमिटेड टाइम में हम उसको पूरा कर सकें। So thank you, uh, have a good day and keep studying.